सब्सक्राइब तो दे आटोगेंच चैनल एंड हिट दे बैल आइकन फोर गेट नौटिफाइड इस टैम वेन वीडियो अप्लोड़ नीव वीडियो लेख करना ना भूले तो चलिए दोस्ता अब हम लोग सुरू करता है जो हमारी फिफ्ट नमबर पे जो बाइक है वह हांडा की एक्स ब्रेड इस यह लॉंच होई है और यह बाइक हॉंडा की तरफ से आती है वन शिक्टी सी सी सेग्मेंट की यह बाइक है और इस बाइक की ज तो Honda X-Blade का इंजन काफी अच्छा है और अगर हम लोग इसमें कुछ और प्लस पांट की बात करें तो इसमें आपको 130 सेक्षन का रियर टेयर मिलता है जो की काफी अच्छा रोड प्रेजन्स देता है पीछे से देखने में इसका टेयर काफी जादा वाइड है अगर हम लोग इसमें की आपको गियर इंडिकेटर भी शो होगा और अगर हम लोग प्राइस की बात करें तो इस बाइक की जो एक सो रूम प्राइस है वह है 82,000 तो होंडा इस लिश्ट में फिफ्ट नंबर पे थी और यह काफी अच्छी बाइक होंडा की अगर आप का बजर्ट एक वह है बजाज पुल्सर 150 UG5 पुल्सर 150 UG5 पुल्सर 150 का अपग्रेड़ेड वर्जन है या फिर आप इसे अप फेसलिफ्ट टाइप से भी कह सकती यह इसी यह लॉंच होई है और यह पुल्सर 150 का एक तरह से टॉप वेरियंट है और इसका जो एक सो रूम प्राइस है वह 84 थाउजन रूपीज है और अगर हम लोग इसमें कुछ फीचर और इसके कुछ प्लसपंट की बात करें तो इसमें आपको 120 सेक्षन का यह मिलता है जो कि पहली वाली सारी पुल्सर 180 से लिया गया पहली वाली पुलसर में आपको 110 सेक्षन का यह टार देखने को मिलता तह तो 126 का रिया जो कि काफी अच्छी बात है अब फिफ्टी यूजी फाइब में एक और प्लस पॉइंट है कि इसका जो माइलेज है वो काफी अच्छ है 45 से 50 के आपको माइलेज मिल जागा अगर आप इस बाइक को अच्छी तरह से चलाएंगे तो इस बाइक में भी कुछ काफी अच्छे फीचर है जैसा इस बाइक में स्प्लिट सीट है इसका जो सीट है उसमें कॉमफर्ट बहुत अच्छा है और इसमें अभी ब्रेकिंग के लिए बहुत ही अच्छी कर दी गई है क्योंकि इसमें आपको दोनों ही टायर में डिस ब्रेक देखने को मिलते हैं और अग इसमें आपको बहुत ही अच्छे इंजन देखने को मिलते हैं इसमें आपको देखने को मिलते हैं तो 160 CC में इसमें ABS आपको देखने को मिलता है जो कि काफी अच्छी बात है और इस बइक कर दो weakness की बात करें तो आपको इसमें मतलब होनेट की जो नहीं अभी वाली जो version आर इसमें आपको LED headlamp भी देखने को मिलता है जो कि काफी अची visibility प्रोवाइड करती है नाइट राइडिंग में और अगर हम लोग इसकी टायर सा इसकी बात करें तो यह इस लिश्ट में जितनी भी Honda Honda 160R जो की काफी अची बाइक है इस बाइक की जो एक्सरूम प्राइज है वो है 91,400 रूपेज तो चलिए दोस्तों अब हम लोग बरते हैं अपनी सेकेंड नंबर बाइक पे तो दोस्तों जो हमारी सेकेंड नंबर बाइक है वो है सेग्मेंट में सबसे ज्यादा पाउर वाली बाइक यह तो आप बेजी जग अपाची आर्टीर 164 भी को ले सकते हैं और अगर हम लोग इसके कुछ और प्लस पाइंट की बात करें तो इसमें आपको जो गेर बोक्स मिलता है वो काफी जाद है बहुत अच्छी तरीके से इ उसमें भी काफी जारे फीचर है जैसा उसमें 0-60 टाइमर है लैप रिकॉडर है तो यह सब फीचर आपको अपाची आटीर 164 भी में मिलता है लेकिन इसकी जो सबसे अच्छी पॉइंट है अगर आप इस बाइक को लेना चाहते है या कंसिडर करना चाहते है वह इसका 90,600 और इस बाइक में आपको फ्यूल इंजेक्टिट भी आता है तो आप उसे भी कंसिडर कर सकते हैं तो दोस्तों यह था हमारी सेकेंड नमबर पर बढ़ते हैं अपनी फर्स्ट नमबर पर पाइक दोस्तों हमारी फर्स्ट नमबर पर बाइक है वह भी इस यह लाउंच साथ मिलती है 1,000,000 के नीचे और आपको इसमें सिंगल चैनल ABS भी देखने को मिलता है 200cc इंजन भी देखने को मिलता है जो की 18.1 PS का पाउर जनरेट करता है डूल डिस्क भी आपको इस बाइक में देखने को मिलेंगे और इस बाइक का जो राइट क्वालिटी है वह भी 22,000 तो Hero Extreme 200R एक काफी अच्छी बाइक है अगर आप डेली सिटी कम्यूटिंग करना चाते तो यह बाइक आपी के लिए बनी हुई है इसका जो मिड रेंज है वह काफी ज़दा पंची है तो आपको मिड रेंज में यह काफी ज़दा पिक अपको मैहसूस होगा अगर आप म पिर मुझे बताएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको इस बाइक कैसा लगा तो तब तक के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू